हम जिस गाउं में जाते हैं, कहता है मुखिया जी बड़ा चूरी कर रहे, मुखिया कामे नहीं कर रहा, मुखिया नाली गली नहीं बनवा रहे, रासनकार में अलहाई हजार, तीन हजार घूस लग रहा, इंद्रावास में पचीस हजार, तीस हजार, जरा याद कीजिए, दू वरिस पहले मुखिया का चुनाव हुआ पांट पांट सो रुपिया में भोट बेचे आप मुर्गा भाद खाकर भोट दिये आप दुदू गो पाउज पर भोट का सौधा किया आपने तो आपका मुखिया चोर नहीं होगा तो हरिश्चंद होगा अरे आपको तो चोरी भी नहीं करने आ रहा है जिस मुखिया विधायक को पांट सो रुपिया और मुर्गा भाद के लालच में जात और धरम के नाम पर आप भोट देते हैं वही आदमी जब जीत कर आता है आपके हलक में उंगली डालके दस अजार बीस अजार रुपिया घूस लेता है और आप बाद बाद चिलाते हैं कि बिहार में बड़ा भरस्टा चार है तो जिस दिन भोट देते समय आपने भरस्टा चार किया तो वह आप क्या कर रहे थे गांधी बन रहे थे अगर समाद चोर है तो नेता इमांदार नहीं हो सकता